बिहार पुलिस 2391 पोस्ट के लिए जो आपका रही एकजाम 7 अगस से सुरू हो रहा है और एकजाम सुरू होने से पहले जो बिहार पुलिस का न्यू सिलेबस जो आपको बतलाया गया है जो सिलेबस में बतलाव किया गया है आज के इस प्रेक्टिस सेट में हम लोग न्यू सि सल्व करेंगे ठीक है और ध्यान रखेगा यह जो प्राक्टिस सेट है बिहार पुलिस के लिए काफी ज़्यदा इंपोर्टेंट है क्योंकि इस प्राक्टिस सेट में आपको नवी और दासवी लेबल के ही प्रस्ना आपको सल्व करवाये गये हैं जो सीधा आपके बिहार पॉन में डाउनलोड कीजिए और वहां से आप लोग लोग इन करके इस टेस्ट को परचेस कर सकते हैं ठीक है तो आईए हम लोग ज़दा समय ब्यार्थना करते हुए अपने सेशन को सुरू करते हैं और अपने प्रस्न को सल्व करते हैं देखिए प्राक्टिस सेट का पहल अगिस बरस बना था देखिए अगर बात किया जाया पहले नमबर प्रस्ण का सही जबाब का तो यह अदिनियम ही उत्तर का चैन की जी देखे एक तरफ सुची एक में दिया गया है भारत सनक्षित छेत्र और दूसरी तरफ यानि की संख्या यानिकी वर्स 2018 के अनुसर डाता की दिया गया ठीक है अगर बात किया जाए कि वन जीव अभ्यारण भारत में कितना है तो ध्यान रखेगा आप सभी लोग इस प्रस्न का सही जब आप क्या हो जागा कूट नीचे दिया गया है ठीक है तो समुदाईक रिजर्व की संख्या हो जागा यानिक 46 एक का मेल दो से हो जागा ठीक है कंजर वेशन रिजर्व आप लोग ध्यान रखेगा इसके संख्या हो जागा 76 यानिकि B का मेल हो जागा 4 से राश्टिये पार्क कितना हो जागा तो ध्यान रखेगा आप लोग 106 और 1 ने जिव अभ्यारन 2018 के डाटा के अनुसार यानिकि 566 हो जागा इनिकि D का मेल 3 से होगा अपसन ये को देखिए 2 का A, B का 4, C का 1, D का 3 ठीक है तो अपसन ये आपके 2 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा अगला प्रस्ण है आपका 3 नमबर देश के पहले अपदा परबंधन प्रसिक्षण संस्तान की एस्तापना कहां की गई ध्यां रखिएगा अपसन नमबर B को लातूर महरास्ट में 2008 में किया गया ठीक है 2008 में किया अपसन नमबर B आपके 3 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा ठीक है चौथा प्रस्ण पुछा गया है निमलिखित में कौन सा सर्च इंजन नहीं है देखिए सर्च इंजन का बात किया जाए तो बिंग भी है याहू भी है गूगल भी है ठीक है बाकी नहीं पुछा गया है क्रोम आपके 4 नमबर प्रस्ण का बिल्कूल सही जबाब हो जाएगा ठीक है चली आगे देखिए 5 नमबर प्रस्ण पुछा गया है प्रोग्रामिंग में पी एचपी है तो प्रोग्रामिंग में पी एचपी का अर्थ होता है समान्य उदेश प्रोग्रामिंग भासा अप्सन नमबर ए आपके पांच नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा ठीक है आगे देखिए साथ सौरी छोवा नमबर प्रस्ण पुझा गया है HTTPS प्रोटोकॉल के अक्षर S का क्या अभिप्रा है ध्यां रखेगा अगर HTTPS का फूल फर्म का बात किया जाए तो ध्यां रखेगा हाइपर, टेक्स, ट्रांसफर, प्रोटोकॉल और S से हो जाएगा सिक्यूर तो S का साथिक अर्थ होता है अप्सन नमबर D को ध्यां रखेगा सिक्यूर हो जाएगा ठीक है चलिए आगे देखिए सात्वा नमबर प्रस्ट पूछा है निम्र में से अफिरका का कौन सा एक देश ओपेक का सदस्य नहीं है ओपेक का सदस्य देश कौन सा नहीं है तो ध्यां रखेगा ओपेक की एस्तापना 1907 में हुआ था और इसका मुख्याले बियना में है और यहीं पर ध्यां रखेगा ओपेक में वर्तमान में कुल 14 सदस्य है जिसमें से अंगोला हो जाएगा अलजिरिया हो जाएगा लिबिया हो जाएगा बाकी बात किया गया प्रस्ट में नहीं कौन है दक्षिन और फिरका इसका सदस्त नहीं है अपसंडी आपके 7 नमबर प्रस्ण का सही जबाब अगला प्रस्ण है 8 नमबर बॉली बॉल के खेल में परतेक टीम में कितने खिलारी होते हैं तो बॉली बॉल टीम में देखा जाए तो धियां रखिएगा परतेक टीम में अपसंडी चोव खिलारी होते हैं चोव अपसंडी आपके 8 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा ठीक है 9 नमबर प्रस्ण पुछा गया है निमलिखित पुरस्कारों में से किसको मध्य परदेश सरकार परदान नहीं करती है देखिए मध्य परदेश सरकार की बात किया जाए तो तुलसी सम्मान भी परदान करती है तानसेन सम्मान भी परदान करती है और ध्यान रखेगा यानि कि काली दा समान को भी परदान करती है बाकी भारत भारती पुरुषकार को परदान नहीं करती है अपसंडी आपके नव नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जागा ठीक है दास्वा नमबर प्रस्ण भारती रिजर्ब बैंक में पर्थम महिला उप ग एक तरफ जीव मंडल दिया गया है, एक तरफ उससे संब्धित राज दिया गया है, तो बात किया जाए निलगिरी का तो ध्यार खिये गा, तमिलांडू हो जागा, मानस का हो जागा, असम, पंचमरी आपका, अरिसा हो जागा, और सिमली पाल आपका हो जागा, यहनिकी पर्दिश ठीक है कि माध्यम से अप्षन C का मेल बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है चलिए आगे देखिए आगला प्रस्णा आप से पूछा गया है 12 नमबर निमलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है बताईए गलत की बात किया जाए तो देखिए भारत में सबसे बड़ा ब पर्दिश ठीक है जो कथन दिया गया है बिल्कुल आपका गलत कथन है ठीक है चलिए आगे देखिए 13 नमबर प्रस्ण है नर्मदा बचाओ आंदोलन की अगर बात किया जाए 13 नमबर प्रस्ण के लिए तो अप्षन C को ध्यान रखिएगा मेधा पाटेकर मेधा पाटेकर अप्षन C आपके 13 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा ठीक है आगे देखिए 14 नमबर प्रस्ण है दो इंसाइडर किस पुर्व पीम की रचना है यानि कि जो इंसाइडर पुष्टक है या किन की रचना है तो अप्षन D को ध्यान रखिएगा पीबी नर्सिंभा राव की रचना है यह 14 का सही जबाब अप्षन D हो जाएगा ठीक है 15 नमबर प्रस्ण देखिए निम्न दिख्यात खिलाडियों में से राजीव गांधी खेल रत्न प्रोष्कार पाने वाले पहले बेक्ति कौन था तो पहले बेक्ति का अगर बात किया जाए तो विस्वना अनंद को दिया गया था और विस्वनात अनंद जो थे एक सत्रंज खिलाडी थे ठीक है अप्षन B को ध्यार रखिएगा 15 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा 16 नमबर प्रस्ण है किस छेत्र में उस्ताद बिस्मिला खा ने परसिद्धी पाई या प्रस्ण बिहार फायर में में भी आपका पूछा गया है तो ध्यार रखिएगा एक सहनाई वादक थे अप्षन से आपके 16 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा ठीक है आगे देखिए 17 नमबर प्रस्ण है आपका common wealth खेल में देशों की कूल संख्या कितनी है तो common wealth में अगर देखा जाए तो option D को ध्यां रखिएगा 54 देश है कितने देश है 54 option D को आप लोग ध्यां रखिएगा ठीक है आगे देखिए 18 नमबर प्रस्ण है भारतिये खेल प्राधिकरन SAI की स्थापना कब होई तो इसकी स्थापना का बात किया जाए तो 1984 में हुआ इस बात को ध्यां रखिएगा अपसनी आपकी 18 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा ठीक है आगे देखिए अगला प्रस्ण है निमलिखित में किसको संबिधान के द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की सक्ति दिगई है तो मौलिक अधिकारों को लागू क सर्बोच नियाले और उच नियाले दोनों को है जैसे सर्बोच नियाले से संबंधित अनुच्याद हो जाएगा 32 और उच नियाले से हो जाएगा 226 ठीक है तो अपसनी में दिखिए में कौन सा एक सही सुमिलित नहीं है देखिए सही सुमिलित को नहीं है निकली की गलत कौन है अब सनी में दिया गया अनुछेद 59 का मन्याव निसुलक बिल्कुल दिया और चालिस में धिया है क्या है गराम पंचाइदों का गठन यह भी स Теперь आनुछिद 44 जो है समान-नागरिक सनिता या भी सही है देखिए धिया रख्येगा भारत में दो ऐसी राज्य है जहाँ पर शमान-नागरिक में कुल कितने राज्य में अनुछे 44हाद में राज joints है तो ध्याँ द Willow राज में जिसे स妈न नागरिक SH abilities I can only check 44 में लेकिया देखिए इस समान नागरिक सनहीता का उलेक किया ग्या है στο 44 की अ रहत किया जाए correct का लिए न्याइय Πाली का कारे पालिका से प्रिथ करण किसे से ब्या देशित है तो ध्यां रखिएगा आप्शन नमबर भी राज के नितिन निर्देशक तक्तों से जिसकी चर्चा अनुछे 36 से लेकर के 51 तक है ठीक है और इसे आइरलेंड के संभिधान से लिया गया है तो आप्शन भी हो जागा एक किस न थी बताईए इस प्रस्ण का सही जबाब क्या हो जागा तो काफी इजी प्रस्ण है आप सभी बता सकते हैं अप्शन नमबर ए यानि की स्वन सिंग कमिटी ने ठीक है वर्तमाल में मुल्क करतब्यों की संख्या कितना है तो 11 है इस बात को आप लोग ध्यां रखिएगा ठी ठीक है आगे देखिए 23 नमबर प्रस्ण है भारत के राष्टपती के पास कौन सा बीटो सकती नहीं है तो भारत के राष्टपती के पास ध्यां रखिएगा पौकेट बीटो है पूंड बीटो है निलंबिट बीटो भी है लेकिन विशेशित बीटो नहीं है अप्शन D ठीक है चली आगे देखिए अगला प्रस्ण है आपका 25 नमबर निम्ण में से कौन राज सुची में है तो राज सुची में ध्यां रखिएगा रेलवे पूलिस हो जागा अप्सन नमबर ए आपके 25 नमबर प्रस्ण का बिलकुल सही जबाब हो जागा ठीक है आगे 26 नमबर प्रस्ण पुछा गया संविधान की अनुसोची छो में इनमें से किस राज में लागू नहीं होती है तो लागू नहीं होती है तो ध्यां रखिएगा असम में लागू होता है तिरपूरा में लागू होता है मिघाले में रागू होता है ठीक है और एक मिजोरम में लागो होता है, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा, बाकी मड़ी पूर में लागो नहीं होता है, अपसन B, 26 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जागा, ठीक है, आगे देखिए, 27 नमबर प्रस्ण है, मान चित्र पर खीची हुई वे रेखाए, जो सागर जल से समान उचाय को निरुपित करती है, तता बिभीन एस्तानों से होकर के गुजरती है, क्या कहलाती है, तो समोच रेखाए कहलाती है, अपसन नमबर भी आपके 27 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जागा, ठीक है, चली, आगे देखिए, 28 नमबर प्रस्ण है, निमलिखित में से सी सीत मरवस्तल का बात किया जाए, तो आताका मरवस्तल आप लोग ध्यान रखेगा, अपसन नमबर से आपके 28 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा, और यह मरवस्तल आप लोग ध्यान रखेगा, कहा है, तो चीली में है, ठीक है, चीली में है, वही बात किया जाए, थार अरब और सहारा मरवस्तल का उसनों कटी बंद में है और यह क्या है तो ध्यान रखिएगा गरम मरवस्तल है ठीक है 29 नमबर प्रस्ण है निमलिखित में से चंद्रगुप्त के कुमहारार एस्तित महल की खुदाई किस ने कराई थी तो यह खुदाई आप लोग ध्यान र दिगंबर साखा में विभाजन हुआ तो ध्यान रखिएगा यानि कि 322 इसापूर में और उस समय जो सासंता ध्यान रखिएगा अमर्य वन्स का था अप्सन नमबर डी आपके 30 नमबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा ठीक है 31 नमबर प्रस्ण है देहलिवाल नामक ना लिखित में से किस एस्टूब का निर्माण बीना चबुत्रे के किया गया तो बीना चबुत्रे का ध्यान रखिएगा सारनात के धामेक एस्टूब का निर्माण किया गया है ठीक है अप्सन नमबर सी हो जाएगा 32 नमबर प्रस्ण का सही जबाब 33 नमबर प्रस्ण है अगला प्रस्ण है आपका 34 नंबर महत्मा गाधी की अनुसार निमलिखित में से किस ने भारतियों को अपनी ही भूमी पर अजनवी और अपाहिज बना दिया तो अंग्रेजी सिक्षा आप लोग ध्यां रखेगा अपसन नंबर डी आपके 34 नंबर प्रस्ण का बिलकुल सही जबाब हो जाएगा ठीक है 35 नंबर प्रस्ण है 1935 के भारत सासन अधिनियम के बारे में किस नेता ने इसे दास्ता का अग्या पत्र कहा था तो दास्ता का अग्या पत्र अपसन नंबर सी ध्यां रखेगा पंडित च्वाहरलाल नेहुने कहा था ठीक है 35 का बिलकुल सही ठीक है चलिए आगे देखिए 37 नंबर प्रस्ण को सल्व किजिए और भी फार्सी इसलामिक कानून के अध्यान को बढ़ावा देने के लिए अंग्रेजों ने कलकत्ता मदर्शा मुहमदन लौ कॉलिज की स्थापना कव की तो 1781 में किया था अपसन नंबर बी को आप लोग यह चिक गणराज भी है लिठू आनिया नहीं है इस बात को ध्यान रखेगा आप संडी आपके 38 नंबर प्रस्ण का बिल्कुल सही जबाब होगा ठीक है 49 नंबर प्रस्ण को संगठन अंट्राक्टिक हिमखंडों को ट्रेक करता है तो इसे जो ट्रेक करता है ध्यान अधिनस्त पार्थाग की नितिक की सवाय सराय ने अपनाई थी तो देखिए यह जो निति है ध्यान रखेगा आप सभी लोग अप्सन भी लॉड हैस्टिंग ने अपनाई थी अप्सन नंबर भी आपके 40 नंबर प्रस्ण का सही जबाब हो जाएगा 41 नंबर प्रस्ण गुप्त वंस ने डैस अवधी में सासन किया तो 319 से 520 भी आप सभी लोग ध्यान रखेगा जो आपके अप्सन नंबर ए में दिया गया है 42 नंबर प्रस्ण का सही जबाब 43 नंबर प्रस्ण ने बहमनी समराज की सापना किसने की थी तो बहमन साने किया था अप्सन नंबर या आपके 43 नंबर प्रस्ण का सही जबाब हो जागा 44 नंबर प्रस्ण ने असःयोग और खिलाफत अंदोलन कॉप सुरू किये गये तो ध्यान रखेगा अप्सन के अनुसार 19 अज़ान आपके इस प्रस्ण का सही जबाब हो जागा 44 नंबर प्रस्ण के लिए ठीक है 45 नमबर प्रस्ट ने पर्थम अंत्रीम रास्टिय सरकार के घोशड़ा कब की गई तो देखिए पर्थम अंत्रीम रास्टिय सरकार पूचा है तो अप्सन B को ध्यार रखेगा 24 अगस्त 1946 जो आपके अप्सन नमबर B में दिया गया ठीक है अगला प्रस्ट है 46 नमबर वर्ष उन्निस सरकार में राजिंद्र परशाद की पास कौन सा विभागता तो खाद एउम क्रिसी विभागता अप्सन नमबर D आपके 46 नमबर प्रस्ट का सही जबाब हो जागा ठीक है 47 नमबर प्रस्ट ने भारत का सुदूर पुर्वी विंदु पूछा गया है तो कीवीथू हो जाएगा जो अप्सन नमबर B आपके D आपके 47 नमबर प्रस्ट का सही जबाब हो जागा ठीक है आगे देखिए 49 नमबर प्रस्ट ने निमलिखित में से कौन सा दर्रा भारतिय हिमाले छेतर में नहीं है तो लिपुलेक है ही जो जीला आपके सिक्की में मिलिये जाएगा शिपकिला आपका यनिकी आंध्र प्रदेश में आपको मिलिये जाएगा सौरी हिमांचल निमलिखित में से किसकी सहाइक न दिया है तो गोदावरी की सहाइक न दिये अपसर नमबर भी आपके 50 नमबर प्रस्ट का सही जबाब होगा आगे देखिए 51 नमबर प्रस्ट ने भारत में सरवाधिक वर्सा का मुख्य कारण क्या है तो आप सभी जानते हैं कि मेगाले के मनसिन राम में सराधिक बरसा होता है लेकिन कारण पुछा गया है तो दक्षिर पच्छी मनसून से अधिक बरसा होता है अपसंसी आपके एक आवन का सही जबाब हो जागा ठीक है 52 नमबर प्रस्टने निमलिखित में सही जोड़ी एस्तनांतरित क्रिसी का नाम और सम्मधित राजी की पहचान करें देखिए ब्रिंगा एस्तनांतरित क्रिसी को ब्रिंगा जो है न ओडिसा में क्या कहा जाता है तो ब्रिंगा कहा जाता है पॉंड ध्यान रखेगा आंद्र पर्देश में एस्तनांतित क्रिशी को पॉंड नाम से जाना जाता है बेबर मद्र पर्देश में इसे बेबर कहा जाता है कुरुवा ज्यारखंड में कुरुवा के नाम से जाना जाता है सही मेंफसंसी दिया गया है ध्यारखिएगा इंपोटे encant परसने तीरपन नम्बर परसने तीर्पन नमबर परसने आपका golden fiber के रूप में किसे जना जाता है तो zoot को जना जाता है अफसंसी आपके तीरपन नम्बर परसने का सही जबाब हो जाएगा ठीक है चंवन नमबर पार्ष्ण राश्टि राजमार्ग वण पुराना करमांग, इन में से किन ऐस्तान को जोडता है? तो दिली को ऐटारी से जोडता है, अप्संसी आपके चंवन नमबर पार्ष्ण का सही जबाब होगा, ठीक है? पच्पन नमबर प्रस्ट है निमलिखित में से कौन सा एक वर्स 2021 की जनगर्णा के अनुसार राज्यों का उनके संख्या घनत्यों के आधार पर सही औरोही करम है तो सही औरोही करम आपका हो जाएगा और रांचल परदेश, मिजोरम, सिक्कीम, हिमांचल परदेश अपसा नमबर बी आपके 55 नमबर प्रस्ट का सही जबाब हो जाएगा ठीक है चली आगे देखिए 56 नमबर प्रस्ट है निमलिखित में से कौन सा नवी कर्णिये उर्जा सुरूत है नवी कर्णिये देखिए और नवी कर्णिये कोईला पेट्रोलियम मिटी तेल हो जाएगा ठीक है मिटी का तेल लेकिन नवी कर्णिये पूछा है ध्यान रखेगा बायो मास हो जाएगा अपसा नंबर सी आगे देखिए 57 नंबर प्रस्ण यह किसका विचार है कि समाजिक असं 50 नंबर प्रस्ण है बैक्ती की पहचान जेसे वर्गोण निर्जातियता लिंग निसकता और स्थान में बिभीन पहलों के वर्णन के लिए किस पद का परियूग किया जाता है तो ध्यां रखेगा अंत्रा नुभागियता का प्रियूग किया जाता है अपसा नंबर A आपक चोक का पर्योग क्या है तो चोक का पर्योग है करेंट के परवाह को बढ़ाने के लिए चोक का पर्योग किया जाता है 69 का सही जवाब अपसा नमबर C हो जाएगा ठीक है अगला प्रस्ण है चंद्रमा साथ नमबर है चंद्रमा और सुरी के कारण होने वाले ज्वार भठे के बारे में कौन सा नियम S पस्ट करता है तो गुर्तवा कर्षन का नियम ध्यान रखेगा आप लोग अपसा नमबर A साथ नमबर प्रस्ण का सही जवाब होगा 61 नमबर प्रस्ण है कार किस पर निर्भर नहीं करता है देखिए बल पर करता है विस्तापन बेवे करता है सनवेक पर नहीं करता है अपसा नमबर C 61 नमबर प्रस्ण का सही जबाब होगा 62 नमबर प्रस्ण है प्रकेर्टी में सबसे ससक्त बल कौन है तो सबसे ससक्त बल आपका हो जाएगा ना भी किये बल option number C आपके 62 का सही जबाब होगा ठीक है 63 नमबर प्रस्ण है 16.10 OONS के बराबर होते हैं तो 16 OONS के बराबर होते है option A में आपके 63 नमबर प्रस्ण का सही जबाब दिया गए 64 नमबर प्रस्ण है निमलिखित में से कौन सा तथ तो मेंडलीव की आवर्तसानी में एक निश्चित अस्तान नहीं पा सकता, तो एक निश्चित अस्तान नहीं पाया है, ध्यार रखेगा हाइट्रोजन, बाकी नाइट्रोजन, सल्फर को अस्तान मिल चुका है, ठीक है, चली, अगला प्रसन देखिए, 65 नमबर किसी तुटपे गन मेटल किस मिश्रधातू से निर्मित होता है, तो कॉपर, टीन और जिंक से निर्मित होता है, अपसान नमबर, यह आपके 66 नमबर प्रसन का सही जबाब हो जाएगा, ठीक है, आगे देखिए 66 नमबर प्रसन है, निमलिखित में से कौन सा रसाइनिक समिकरन संतुलित है, देखिए 2Mg और 2O2, और यहाँ पर 2Mg यह निकी Magnesium Oxide, 2,2 यह निकी Oxygen भी 2, तो इधर भी Oxygen दूगो है, Magnesium दूगो तो इधर भी 2 है, तो संतुलित कौन सा हो जाएगा, तो D हो जाएगा, अपसन नमबर D आपके 66 नमबर प्रसन का सही जबाब हो जाएगा, ठीक है, टिंडल प्रभाव को परदर्शित नहीं करेगा, अपसन नमबर प्रसन का सही जबाब हो जाएगा, ठीक है, उनातर नमबर प्रसन है, इनमे से किसका उप्योग कैंसर के उपचार में किया जाता है, तो कैंसर के उपचार में ध्यां रखेगा आप लोग, यानिकी Cobalt के समझ प्रस्तानिक, सी साथ, आप लोग देखे होंगे, सी साथ का परियोग होता है, अपसन नमबर एक को ध्यां रखेगा, आगे देखिए, उनातर के बाद आपका सत्तर नमबर प्रसन है, पसुगों के इनमे से किस फाइला में उनके पैर जुड़े होते हैं, तो और्थोपोड भी आप प्रोटोपलाज में ध्यां रखेगा, अपसन नमबर डी आपके एक हतर का सही जबाब होगा, ठीक है, बहतर नमबर प्रसने मेधक, छिपकिली, पक्छी, चत्ता, मानव के पाद, डैस, अंग के उधारन होते हैं, तो यह जो उधारन हो जागा, बहतर नमबर प्रस के चाको यूद हुआ है, तो तेल के कारण हो जागा, अपसन नमबर सी को ध्यां रखेगा, चोवातर नमबर प्रसने, ला रिम फोर्मा नामक आंदोलन की से संबंदित है, तो ध्यां रखेगा, यह आंदोलन आपके, यानि की चोवातर के लिए सही जबाब, अपसन नमबर अपसन नमबर प्रसने, अपसन नमबर प्रसने, जैन धरम में मुर्ति पूजा का सबसे पुराना साक्ष कोन सा है, तो अपसन नमबर ए को ध्यां रखेगा, हाथी, गूफा, सिलालेक, अठातर का सही जबाब, अपसन नमबर ए हो जाएगा, ठीक है, आगे देखिए, 89 नमबर प्रसने, लोगपाल संस्ता में अध्यक्ष समित अन्य सदस्यों की संख्या कितनी होती है, तो एक अध्यक्ष हो अध्यक्ष का स्री निवास, वरद, चरियर, अपसन नमबर डी, आपके 80 का सही जबाब हो जागा, ठीक है, अगला प्रसने, 81 नमबर, डेस से भरपूर, अहार में प्रोटीन और वसा भरपूर की तुलना में कम पानी की आवसकता होती है, तो 81 का सही जबाब, अपसन नमब C, आपके 82 का सही जबाब हो जाएगा, ठीक है, 83 नमबर प्रसने, मानो मस्तिक्स का कौन सा भाग, शरीर की मुद्रा एम संतुलन को विवस्तित रखता है, तो अपसन B को ध्याँ रखिएगा, सेरे बेलम, ठीक है, 84 नमबर प्रसने, निमलीखित में से कौन से परकार के भी कहा जाता है, तो आन्तो पदविद का नाम ध्याँ रखिएगा, अपसन B में आपके 84 का सही जबाब दिया गया है, 85 नमबर प्रसने, एक लंबी धरा परवाहित सिधी सुलनोइड के अंदर, चुमबक्ये छित्र की ताकत आप से पूछा गया है, तो सभी बिंदू उप समान होता है, अपसन C आपके 85 का सही जबाब हो जागा, ठीक है, अगला प्रसने, 86 नमबर, दो या दो से अधिक घुलनसिल द्रव, जिनके कथोनांग का अंतर, डैस से कौम होता है, कि मिश्रन को प्रिथक करने के लिए प्रभावी आस्वन बिद्धी को क्या कहा जाता है, तो 25 देखिए, 25 केल्विन की जरूत होता है, अपसन A आपके 86 का सही जबाब हो जागा, ठीक है, अगला प्रसना आप लोग देख लिजिए, यहाँ पर, 87 नमबर जो प्रसन पूछा गया है आपसे, फिल्म सूपर 13 के निर्देशक कौन है, तो विकास भागल का नाम आप ल देखिएगा, तो 1 अक्टूबर 1958 को अमेरिकी अंतरीप एंजेंसी नासा का गठन हुआ, बिल्कुल सही हो जागा, B वाला भी कथन सही है, C वाला भी कथन सही है, इन में से कोई कथन असर्त्य नहीं है, D आपके 88 का सही जबाब होगा, ठीक है, आगे देखिए, 89 नमबर प् पाल कालीन, कलाकार, धीमन और बिठल पाल कहां के निवासी थे, तो नलन्दा के थे, आप्शन B में आपके 90 नमबर प्रस्न का सही जबाब है, ठीक है, अगला प्रस्ने आपका 99 नमबर, अठारस संताओन के बिद्रो का नेतरिट, तो पटना में किस ने किया था, तो पटन सी आप लोग ध्यान रखिएगा, अगला प्रस्ने भारतिय अर्थ प्रवस्ता के उधारिकरन का अग्रदूत, यानि कि पानियर किसको कहा जाता है, डाक्टर मनमोहन सिंग, अप्शन नमबर ए को ध्यान रखिएगा, आप लोग ठीक है, नबाट की अस्तापना, 94 नमबर प सतत आर्थिक व्कास की अभिपराई, तो ध्यान रखिएगा, वरतमान पिठी के व्कास की साथ-साथ, भविस्यका आर्तिक विकास, अफ्यान नमबर A आपके 95 नमबर प्रस्न का सही जबाब है, 96 नमबर प्रस्न है, दास्वी के एक कोनोमिक्स से है, एक किसान किस के पास, जिसके पास एक से दो हेक्टेर एक जोत है जना जाता है तो लगु क्रिशक कहा जाता है अप्षन D ध्यां रखेगा पीली या पीत करांती किस से हो जागा तो तीलहन से हो जागा अप्षन नमबर सी आपके संतानवे नमबर प्रस्ण का सही जबाब होगा ठीक है अंठानवे नमबर प्रस्ण है निमलिखित में से किसने गाधिवादी योजना त्यार की थी तो नरायन अगरवाल ने इस योजना को त्यार किया था अंठानवे का सही जबाब अप्षन भी होगा ठीक है लास्ट प्रस्ण है आपके इस प्रस्ण का प्रक्टिसेट का एक रूपे के न बित मंत्राले के सचीव का होता है अपसंसी आपके हंडिट नमबर प्रस्ण का सही जबाब होगा ठीक है तो बिहार पुलिस के लिए नवी और दास्वी के सिलबस पर आधारित हंडिट जो हम लोगों का जीके और जीएस के प्रस्ण थे काफी इंपोटेंट है आपके बिह पुलिस के लिए अगर आप इस पर सेलेक्शन लेना चाहते हैं तो जरूर हमारे साथ डेली प्रक्टिस सेट को लगाईए जिससे आपके एकजाम में आपसे प्रस्ण न चुटें और यहाँ प्रक्टिस सेट भी है देख लिजिए यानि कि ज्यान बिंदू जीएस अकेडम करके रिविजन करते हैं तो ठीक है चलिए तो आज के जीके और जीएस के इस दास्वी लेबल के प्रस्णों में आपका माक्स कितना गया है आप सभी जरूर हमें कमेंट करके बताए अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो जरूर सेशन को सेर और लाइक कर दीजिएगा और चैनल पने है तो साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा ठीक है चलिए तो अगले क्लास में मिलते हैं तब तक के लिए जहिंद जैभारत